SOFT SKILL की क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है समस्या को सुलझाने का कौशल, PROBLEM SOLVING SKILL। इससे कि पहले की वीडियो में हम कम्युनिकेशन स्किल और लीडरशिप स्किल पे वीडियो बना चुके हैं। अगर आप द्वारा वो वीडियो नहीं देखी गई हैं तो आप डिस्क्रिप्शन पे दी हुई लिंक पे जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं। तो आज चर्चा करते हैं PROBLEM SOLVING SKILL के बारे में। तो यह SOFT SKILL का वह गुण है जो किसी भी समस्या को अपनी समझ के द्वारा आसानी से सुलझाया जा सकता है। उदाहरण है कि एक कपड़े के शोरूम से एक महिला एक कोट खरीद के ले जाती है और उस समय वो कोट पे नहीं देखती है, घर जा पे घर जाके देखती है कि कोट पे एक कट का निशान लगा हुआ है, कोट एक जगह से कटा हुआ है। तो दूसरे दिन महिला बहुत गुस्से में तमतमाते हुए शोरूम में एंट्री करती है और शोरूम का जो सेल्स बॉय होता है वो उस महिला को देखकर कह देता है कि अब हमारे यहाँ स्टॉक ख़त्म हो चुका है और अब आपको जो है हम इसके न तो पैसे दे सकते हैं ना आपका हम कोट वापस कर सकते हैं। तो वो महिला जो कि उस दुकान की बहुत पुरानी कस्टमर थी, वो गुस्से से बड़बड़ाती हुई कहती है कि मैं आज से आपकी शॉप में नहीं आऊँगी। तो ये बात जो है क्या कहते हैं, शोरूम के जो मैनेजर हैं वो सुन रहे थे, जो कि SOFT SKILL को जानते थे। तो उन्होंने जो है उस महिला को बड़े आदर भाव के साथ बुलाया और उनसे माफ़ी मांगी और अपने कार्मिक द्वारा की गई व्यवहार पर भी माफ़ी मांगी और उस महिला को कहा कि हम आपका जो है ये कोट वापस कर देते, क्योंकि सेल ख़त्म हो चुकी है और हमारे पास कोई पीस बचा भी नहीं है, इसलिए हमें माफ़ कीजिए, हम आपके को, कोट को जो है बदल नहीं सकते, लेकिन आप चाहती हैं तो मैं इसे रफू करा सकता हूँ। तो इस तरह से उस प्रॉब्लम का सॉल्व उस मैनेजर द्वारा कर दिया गया, क्योंकि वह मैनेजर PROBLEM SOLVING SKILL के बारे में जानता था और एक पुरानी कस्टमर भी टूटने से बच गई। तो समस्या को ये सुलझाने के कौशल हैं। तो इस तरह से समस्या को समाधान करने की तकनीकें हैं। जब जरूरी यह है कि समस्याओं को सॉल्व किया कैसे जाए, इसके लिए आपको सुपर स्मार्ट होने की आवश्यकता भी नहीं है, केवल प्रैक्टिस की आवश्यकता है। यदि कोई व्यक्ति ये सोचता है कि कुछ लोग किसी भी प्रॉब्लम को आसानी से सॉल्व कर लेते हैं क्योंकि वो स्मार्ट होते हैं, तो बुद्धिमान होते हैं, तो ये सोचना गलत है। बट रियलिटी ये है कि जब आप समस्या समझ जाते हैं तो आसानी से हल भी कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि किस तरह से हम PROBLEM SOLVING की जो टेक्निक है उसको जानते हैं। तो इस पे नंबर एक है, अपना ध्यान समस्याओं पर मत लगाओ, समाधान पर लगाओ।
कहते हैं कि अगर आप समस्याओं के बारे में सोचेंगे तो फिर आपको क्या है, बहाने मिलेंगे। तो अगर आप समाधान की तरफ़ सोचेंगे तो आपको रास्ते मिलेंगे। तो मनोवैज्ञानिकों ने यह साबित कर दिया है कि यदि आपका फोकस समस्याओं पर रहता है तो आपका दिमाग उसका समाधान नहीं ढूंढ सकता। जब आप समस्याओं पर फोकस करते हैं तो आप नकारात्मकता की भावना से ग्रसित हो जाते हैं और आपका माइंड समस्याओं को सॉल्व सॉल्व करने का नहीं सोच पाता। इसका मतलब यह नहीं है कि आप समस्याओं से बचें, बल्कि आप शांत रहें और पहले समस्या को देखें, उसके बाद पूरा ध्यान सॉल्यूशन पर लगाएँ। यह क्यों हो गया, यह कैसे हो गया, नहीं होना चाहिए था, कुछ हो ही नहीं सकता। तो ऐसे विचारों को छोड़कर पूरा ध्यान उसके निवारण पर लगाएँ। दूसरा है, हर पहलू को देखें। इसके लिए हर समस्याओं को पार्ट में डिवाइड कर दें आप। पार्ट में डिवाइड करके सॉल्व कर सकते हैं। एग्ज़ाम्पल के लिए यदि आपको अपने बच्चे की स्कूल की फ़ीस भरनी है, ज़रूरी है, बच्चे की स्कूल की फ़ीस भरनी भी ज़रूरी है और आपके पास पैसे भी नहीं है, तो इस स्थिति पे आपके पास क्या विकल्प होंगे? या तो आप किसी से उधार लें, ये विकल्प है, या फिर आप स्कूल वाले से मोहलत ले सकते हैं, या फिर आप एक्स्ट्रा काम कर सकते हैं, या फिर आप जो है कोई किसी से इंतज़ाम करने की कोई व्यवस्था कर सकते हैं। तो ये इससे क्या है, थोड़े दिन की मोहलत आपको मिल जाएगी और आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा, क्योंकि आप शांत दिमाग से सॉल्यूशन की तरफ़ सोच रहे हैं और ये आपके लिए ज़रूरी भी है। तीसरा है, समस्याओं को ज़्यादा दूर तक ना देखें। कई बार वो समस्याएँ जो थोड़े से प्रयास से सॉल्व हो सकती हैं, पर उन समस्याओं के बारे में हम इतना डीप सोच लेते हैं कि वो छोटी समस्याएँ भी बड़ा रूप ले लेती है। मान लीजिए सड़क पर बहुत कोहरा है, हमें दूर तक नहीं दिखाई दे रहा है, तो जहाँ हमें नज़दीक तक दिखाई दे रहा है तो धीरे धीरे हम चलेंगे तो अपनी मंजिल तक ज़रूर पहुँचेंगे। तो इस तरीके से बहुत दूर तक देखने की आवश्यकता नहीं है, जहाँ तक आपको दिखाई दे रहा है वहाँ तक आप चलिए और ज़रूर आप मंजिल पर अवश्य पहुँच जाएँगे। मतलब साफ है कि जो प्रॉब्लम है हमें अभी हमें दिखाई दे रही है उसे सॉल्व करें, भविष्य में क्या होगा इसकी चिंता अभी से ना करें। चीज़ों को सरल बनाएँ। नंबर चार है चीज़ों को सरल बनाएँ। हम हर चीज़ को इतनी जटिलता से देखते हैं जितनी जटिल शायद वो है नहीं। समस्याओं को ज़्यादा गहराई से सोचने की अपेक्षा समस्या को समझें तो आपके लिए उसे सॉल्व करना आसान होगा और आप आश्चर्य करेंगे कि इसका जो हल था वो इतना आसान था।
सोचिए उस समस्या के क्या क्या हल हो सकते हैं। जब आप सॉल्यूशन के बारे में सोचते हैं तो आपको फिर कई समाधान मिलते हैं। तो फिर आप देखिए कि उसके कौन सा समाधान सबसे अच्छा है। याद रखें, आइडिया कोई भी बुरा नहीं होता। फ़र्क इस बात से पड़ता है कि आप उस पर काम कैसे कर रहे हैं। नकारात्मक न बने। इस समस्या का यह हल है, पर पता नहीं हो जाएगा या नहीं, हो जाएगा या नहीं, ये सही तो नहीं है, पर करना तो पड़ेगा। ये वो नकारात्मक बातें हैं जो आप अपने आप से करते हैं। यदि आप अपने आप से नकारात्मक बातें कर रहे हैं तो आप उस समय समस्या को 100 प्रतिशत सॉल्व नहीं कर पाएँगे। आप में जोश की कमी रहेगी और आप परेशान होते रहेंगे। नकारात्मक ना बोलें, शांत मन से उस समस्या के बारे में सकारात्मक रवैया अपनाते हुए सोचें और उसे पूरा करें। विचार विमर्श करें। अपनी समस्या के बारे में आप अपने से बड़े, समझदार, अनुभवी, किसी परिवार वाले से, दोस्त से, रिश्तेदार से इनसे सलाह ले सकते हैं। पर याद रखें, जो लास्ट डिसीज़न है, जो अंतिम निर्णय है, वो फिर आप ही करेंगे। विश्वास रखें खुद पर एवं सृष्टि के रचयिता पर। समस्या है तो समाधान तो होगा ही। बस अपने आप पर और अपने निर्णय पर विश्वास रखें और सब छोड़ दें उस शक्ति पर जिसने ये सारा संसार बनाया है।